Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो जी अभी टाइम हो रहा है दोपहर का, दोपहर तीन साढ़े तीन बज रहा होगा। और हस्बैंड बहुत लेट से खाना खाने आए क्योंकि उनका कुछ काम था तो उनको लेट हो गया। और यही हो रहा है, मैंने मतलब जैसे मेरे सोने का टाइमिंग हुआ, मैं सोची थोड़ा सा सो जाती हूँ, क्योंकि दोपहर में आधा एक घंटा मैं सो लेती हूँ ना तो मुझे थोड़ा सा अच्छा लगता है। पर मैं सो नहीं पाती हूँ, जब से हस्बैंड खाना खाने आना बहुत कम ही होता है कि घर में मैं सो पाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने बनाया था आज बेसन की सब्ज़ी एंड चावल, बस लंच में सिंपल सा बनाई थी। बहुत मन कर रहा था बेसन की सब्ज़ी जो है वो खाने का, तो मैंने सोचा कि चलो यहीं से मैं ब्लॉग भी जो है वो अपना स्टार्ट कर देती हूँ। और उसके बाद खाने वाने के बाद मैं तो खा ही ली थी पहले ही, तो मेरा मन कर रहा था पिज़्ज़ा खाने का। और दो दिन पहले रिशांक भी बोला था मम्मी पिज़्ज़ा खाएंगे, लेकिन ना रिशांक जैसे पूरा पिज़्ज़ा नहीं खा पाता है, तो वो एक दो बाइट ही खाता है। तो फिर इसीलिए मैंने कहा चलो मंगा लेते हैं, मैं भी खा लूँगी और वो भी खा लेगा। तो बहुत दिनों के बाद मैं पिज़्ज़ा मंगाई हूँ, बहुत दिन पहले तो हफ्ते में एक से दो दिन मैं पिज़्ज़ा मंगा लेती थी, लेकिन इस बार मैं बहुत दिनों के बाद, मतलब कह सकते हैं बहुत महीनों के बाद मंगवाई हूँ, क्योंकि रिशांक खाता भी है तो एक दो ही बाइट खाता है, ज़्यादा खाता नहीं है। उसके बाद मैं थोड़ा सा आराम की, आराम किया, जस्ट लाइक फ़ोन वोन चलाई, पतिदेव ऑफिस चले गए थे फिर दोबारा से। और उसके बाद मैं अपना फेस वेस वाश कर रही थी। इतना मतलब बारिश का मौसम तो है, लेकिन मौसम ठंडा जो कहते हैं ना, वो बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे मैं अपना शाम का थोड़ा सा बाल वाल जो है वो ठीक कर रही हूँ। मेरा बाल थोड़ा सा बढ़ भी गया, मैं सोच रही हूँ कटवा लूँ या छोड़ दूँ, यही सोच रही हूँ कि हेयर कट कर लूँ या छोड़ दूँ। एक मन हो रहा है कि छोड़ देती हूँ, पर वही होता है कि आप जिस चीज़ का केयर नहीं कर पा रहे हो फिर वो कर नहीं पाओगे। मतलब हेयर बाल का केयर ना मैं उतना कर नहीं पाती हूँ, और जब अब जो बाल है ना बेकार हो जाते हैं ना, फिर बहुत ख़राब लगता है। तो देखती हूँ अभी बाल कटिंग करवाऊँ या छोड़ दूँ, अभी समझ में मुझे नहीं आ रहा। तो अभी मैं सोचूँ कि थोड़ा सा और बड़ा होने देते हैं, फिर देखते हैं। तो बस थोड़ा सा क्रीम, थोड़ा सा लिपस्टिक जस्ट शाम के लिए लगा ली हूँ। ब्लॉग भी स्टार्ट था। यहाँ पे रिशांक को मैं बोल रही थी चलो हॉल में, क्योंकि इसका जो स्कूल का होमवर्क है वो मुझे करवाना था, क्योंकि आज इसकी ट्यूशन मैम जो है वो ट्यूशन टीचर वो नहीं आने वाली है, तो फिर मुझे ही करवाना है। तो मैं उसको वही बोल रही थी, जितने तुम्हारे खिलौने से तुम खेल रहे थे वो सारे खिलौने को तुम वहाँ साइड में डाल दो, क्योंकि उसका ना मैंने एक जगह बना के रखी हूँ कि सारे खिलौने तुम खेलो, सारे निकाल के खेलो, क्योंकि देखिए बच्चा घर में अकेले तो क्या ही चीज़ से खेलेगा। तो मैं उसको बोलती हूँ सारे खिलौने से खेलो, लेकिन फिर अपना जगह पे सामान रखो। तो फिर देख सकते हो वो वहाँ पे रख दिया है। और बच्चे को आपको अभी ये सब चीज़ नहीं सिखाइएगा ना तो फिर बच्चे नहीं सीख पाते हैं। तो आप बच्चों को बुक्स रखना, आप बच्चे को बुक्स अरेंज करना धीरे धीरे से ही सीख पाएँगे ना। तो यहाँ पे मैं उसका स्कूल का होमवर्क देख रही थी, क्या ही क्या ही स्कूल का होमवर्क दिया है। तो मैंने उसको कहा कि पहले तो पोएम पढ़ लो, उसके बाद जितना भी होमवर्क है, चार कॉपी में होमवर्क मिलता है तो वो कंप्लीट कर लेना। बच्चा है, थोड़ा सा टाइम तो लगता ही है होमवर्क कंप्लीट करने में। और यहाँ पे बेड वेड मैंने ठीक कर लिया है, सोफ़ा का पिल्लो इधर से उधर था क्योंकि रिशांक खेल रहा था। तो ये हो ही जाता है कि जब भी वो खेलता कूदता है ना तो इधर से उधर पिल्लो जो होता है ना वो हो ही जाता है। जब आपके घर में छोटे बच्चे हैं ना तो ये हो ही जाएगा। और अब तो एक से दो हो जाएगा तो फिर पता नहीं मेरे घर का क्या हाल होगा कि मैं तो ऐसे है कि रिशांक जब तक थोड़ा सा समझदार हो जाएगा, लेकिन पता नहीं क्या करेगा, क्योंकि जब बच्चे ज़्यादा होते हैं घर में तो और भी सामान इधर से उधर उधर से उधर हो जाता है। तो अभी तो सामान कुछ रखती हूँ, उसको डांट देती हूँ तो फिर वो नहीं छूता है। निशांक अपना होमवर्क कर रहा था, यहाँ पे कुछ कपड़े थे, मैं ले आई थी रूम में कि चलो इन सारे कपड़े को मैं कर देती हूँ फोल्ड। तो कपड़े फोल्ड करके मैं सारे कपड़े को अरेंज करके रख दूँगी। और उसके बाद मैं सोच रही हूँ किचन में जाऊँ, थोड़ा सा गर्म पानी पीने का मन कर रहा है क्योंकि मेरे ना गले में ना कफ जम जा रहा है, मतलब पता नहीं क्यों गल मतलब ऐसा लगता है ना कफ जब जमता है तो समझ में आता है, तो कफ जम जा रहा है तो मैं सोची कि थोड़ा सा गर्म पानी पीऊँगी तो अच्छा लगेगा। तो इस मतलब गर्मी का टाइम पे गर्म पानी तो पीने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। एक तो गर्मी इतना ज़्यादा है, बारिश उतना हो रहा है, इतना बारिश हो रहा है, लेकिन ठंडा मौसम जो कहते हैं ना वो नहीं है। और बारिश के टाइम पे कपड़े सुखाने में इतना ज़्यादा दिक्कत है, इतना ज़्यादा दिक्कत है, मैं आपसे क्या ही बताऊँ। मैं तो रात में क्या करती हूँ, रूम में कपड़े जो है ना उसको फैला देती हूँ कि जो ही सूख तो जाएगा ना। और यहाँ पे वॉश बेसिन का टॉवेल जो था उसको आज धोई थी, चेंज करते रहती हूँ, पहले वाइट कलर का रखती हूँ, फिर वाइट गंदा हो जाता है, फिर ये ग्रीन कलर, दो ही टॉवेल है मेरे पास जो वॉश बेसिन के पास रखती हूँ, एक वाइट वाला और एक ग्रीन वाला। तो वाइट वाला गंदा हो गया था तो उसको धोने के लिए रख दी हूँ और ग्रीन वाला साफ़ सुथरा था तो यहाँ पे रख के मैं रिशांक का फिर से होमवर्क बता के बालकनी में जाके थोड़ा बहुत सा ऐसी टहलने लगी थी, क्योंकि छत पे मैं गई टहलने के लिए, छत पे पूरा काई लगा हुआ था। तो काई मतलब समझते हैं ना जो गिर मतलब पैर फिसल जाएगा, तो इसी वजह से मैं चली आई। और यहाँ पे मैं मुँह में ना पल्स वाला जो चॉकलेट नहीं होता है, मैं वही रखी हुई हूँ, इसमें अंदर जलजीरा का टेस्ट आता है, तो वही पल्स का चॉकलेट मुझे आजकल अच्छा लगने लगा है, तो वही पल्स का चॉकलेट मैं अपने मुंह में रखी हूँ। और अभी यहाँ पर जो भी बर्तन रंजना आके धो के गई है तो वो सारे बर्तन को मैं सेट कर देती हूँ। रंजना पूरे दिन में दो बार आती है, एक बार सुबह में आती है, सुबह में बर्तन झाड़ू पोछा ये करती है, और उसके बाद अगर कुछ एक्स्ट्रा काम होता है तो मैं उसको बता देती हूँ, वरना मैं खुद से ही कर लेती हूँ। और शाम के टाइम पे बर्तन और झाड़ू कर देती है बस, और ज़्यादा कुछ ऐसा कुछ काम नहीं होता है घर में, मैं खुद से बाकी सब जो है वो कर लेती हूँ।
अभी देखिए मेन चीज़ क्या है ना, मैं घर का सारा काम ही कर सकती हूँ, ऐसा कुछ नहीं कि काम नहीं कर सकती हूँ। लेकिन एक तो मेरे यूट्यूब का काम होता है, मेरे कोलैबोरेशन का काम होता है, प्लस मुझे रिशांग को भी देखना पड़ता है, मुझे टाइफाइड हो गया है, फैटी लीवर हो गया है, तो ये सब चीज़ में थोड़ा सा प्रॉब्लम है। अब आप कहिएगा फैटी लीवर और पिज़्ज़ा खा रही है तो क्या करें, <laughs> कंट्रोल नहीं हो रहा है, बहुत दिनों के बाद ही खाई हूँ, तो इसीलिए मैं नींबू पानी भी पीती हूँ। तो मुझे कमेंट भी आया था, आ, कुमारी रिया करके उनका नाम है, कि नींबू पानी pregnancy में नहीं पीते हैं, तो मुझे भी ऐसा ही लगता था, मैं भी नहीं पीती थी, लेकिन जब डॉक्टर के यहाँ मेरा फैटी लीवर निकला तो डॉक्टर ने मुझे पहले एडवाइस दिया कि आप एक नींबू डेली पानी में, गर्म पानी में पीना है आपको, एकदम मतलब सुसुम पानी जो कहते हैं ना, वार्म वाटर, उसमें, तो इसीलिए मैं पीती हूँ। यहाँ पे रिशांग के लिए मैं दूध रख दी हूँ कि उसको मैं दूध दे दूँगी, और मैं थोड़ा सा अपने लिए रख ली हूँ गर्म पानी, कि गर्म पानी थोड़ा सा पीऊँगी ना तो गले में थोड़ा सा तो राहत आएगा ही। अच्छा, ये ये जो वीडियो है ना, ये वीडियो बुधवार का है, बुधवार का इवनिंग का ये वीडियो है फ्रेंड। तो अभी मैं यहाँ पे दूध ना, सुबह में दूध वाले जो भैया आते हैं वो दूध दे के गए थे, लेकिन मैं ऐसे ही डब्बा ना फ्रिज में डाल दी थी, क्योंकि ना मेरा उस टाइम पे धोने का मतलब अभी का जो काम है ना, मैं <laughs> कब कौन सा काम करती हूँ ना मुझे खुद भी समझ में नहीं आता है। तो अभी यहाँ रिशांग को दूध दे दी हूँ, और जो गाय वाला दूध होता है ना वो सुबह में आता है, और भैंस का जो दूध होता है वो शाम के टाइम पे आता है। शाम नहीं बोले, रात बोले, क्योंकि आठ बजे तक वो दूध देने आते हैं। यहाँ पे उनका बॉटल जो है दूध का वो मैं धो के रख देती हूँ, और क्योंकि अभी वो थोड़े देर में आ ही जाएंगे, एक डेढ़ घंटे में, क्योंकि आठ बजे तक आते हैं वो दूध देने के लिए। तो बस यहाँ पे मैं ये सब धो के, छन्नी वन्नी धो के और रख देती हूँ, क्योंकि हो सकता है हस्बैंड आएंगे तो चाय बने ही बनेगा ही बनेगा। कभी काली ऐसा होता है कि चाय नहीं बनता है, नहीं तो चाय बनता है। अगर पूरे मतलब ऐसे दिन में मेरा कभी कभी मन करता है दूध वाला चाय पीने का तो मैं पी लेती हूँ, नहीं तो मुझे ना लाल वाला चाय जो होता है वो मुझे ज़्यादा पसंद आता है, जो बिना दूध का चाय होता है वो, उसमें नींबू भी नहीं चाहिए मुझे, सिर्फ ऐसी लाल चाय मुझे चाहिए। और यहाँ पर मैं भी शाम में का दिया जलाने लगी हूँ, जो कि बहुत ज़रूरी चीज़ है। आपको अपने घर में शाम के टाइम पे दिया बत्ती करना चाहिए, सुबह के टाइम भी करना चाहिए और शाम के टाइम भी दिया बत्ती करना चाहिए। यहाँ पे रिशांक मुझे दिखा रहा था कि मम्मी मैं दूध जो है फिनिश कर लिया हूँ। मैं उसको बोली कि ठीक है जाके सिंक में रख के आओ, तो रख दिया। उसके बाद मैं आ गई थी यहाँ पे सब्ज़ी बनाने की तैयारी करने के लिए। इस टाइम पे मैं सच बताऊँ तो मेरा कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा था। शाम होते होते कह सकते हैं मेरा बैटरी ना मेरे बॉडी का लो हो जाता है, मेरा मन ही नहीं करता कुछ करने का। लेकिन फिर मैं आराम से सब्ज़ी लेके बैठ गई, मैंने कहा चलो बैठ के जो है ना सब्ज़ी ना कट कर लेती हूँ। और ये वाला जो कुर्ती है ना, जब मैं बैठती हूँ ना तो बस यहाँ पे जो सब्ज़ी है वो सब मैं कट कर ले रही हूँ, प्याज भी यहाँ पे कट कर ले रही हूँ। उसके बाद सब्ज़ी को धो लेंगे। अभी मैं सब्ज़ी धोई नहीं थी, सिर्फ ऐसे ही लेके बैठ गई थी काटने के लिए, धोने के लिए फिर ऊपर <laughs> जाना पड़ता सिंक में, इसलिए मैं सोची कि चलो पहले सब्ज़ी जो है वो काट लेती हूँ, उसके बाद उसको धो लेंगे।
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
तो आप लोग ज़रूर बताइए कमेंट करके कि ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा, नहीं लगा। और अगर कोई भी क्वेरीज हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं डाली हूँ सरसों का तेल। और अभी मुझे तेल ना इतना ज़्यादा स्मेल कर रहा था ना, मैं आपसे क्या ही बताऊँ। मैं देख रही हूँ मैं कितना डिस्टेंस में काम कर रही हूँ, मुझे काफ़ी ज़्यादा तेल स्मेल कर रहा था। तो इसमें हरी मिर्च डाली हूँ एक और प्याज डाल के उसके बाद जो ये तोड़ी है उसको डाल दूँगी और इसमें बस हल्दी नमक जो है इसको ऐड कर दूँगी। That's it, सब्ज़ी जो है वो रेडी हो जाएगा। और मुझे इतना तेल स्मेल कर रहा था ना अभी, लेकिन बनाना तो था ही मुझे, तो अभी मैं बना लेती हूँ ये।
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
और बस इसे ढक देना है। ढकने के बाद ये आराम से सब्ज़ी जो है ये बनते रहता है। तो आज का ब्लॉग यही एंड करती हूँ, मिलती हूँ आप लोग से नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank you so much for watching my video. Love you, take care. हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा, हमेशा खुश।